जेहन दोस्तों, स्वागत है आपका SSB क्राक एक्जाम्स में आज की विडियो काफी मोटिवेशनल होने वाली है क्योंकि आज हम बात करेंगी कैप्टन अभिलाशा बराग की, जो बनी है भारत की पहली कॉम्बाट एवियेटर इस बार कॉम्बाट आमी एवियेशन स्कूल नासिक में, पासिंग आउट परेड में नाम अभिलाशा अन्ने 36 आमी पाइलेट्स के साथ पास आउट हुई थी कैप्टन अभिलाशा पंच कुला की रहने वाली हैं और उन्होंने SSB इंटर्व्यू कुल चार बार क्लियर किया है बात में उन्होंने ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकाड़मी जॉइन की और आमी एर डिफेंस कॉलेज में कमिशिन हुई आमी एविएशन कॉप्स के इतिहास में पहली बार एक महिला अफसर एविएटर के रूप में पास आउट हुई है और आगे आने वाले वक्त में वो अपने पंक पहलाएं आस्मान को चुकर अपनी उडान भरेंगी एक इंटर्व्यू में उन्होंने बताया कि उनका मानना है कि चाहे लड़का हो या लड़की हर कोई आस्मान जो सकता है बस उन्हें जरूरत है थोड़ी फैमिली सपोर्ट और सही सिक्षा की उन्होंने बताया कि CPSS और एविएशन के कठन मेडिकल को 15 में से कुल 2 महिलाएं पार कर पाई थी उनका कहना है कि आगे आने वाले वक्त में वो एक बहतर एविएटर बनेंगी और अपनी द्रणता और महनत से उचे मुकाम हासिल करेंगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो सबस्क्राइब कीजिए हमारे चानल SSB Crack Exams को और अगर आप SSB की प्रेपरेशन कर रहे हैं तो हमारे पेट कोर्स इसको देखना बिलकुल मत भूलेगा मिलते हैं अगली वीडियो में जैहन दोस्तो अगर आप एक defense experiment हैं और SSB interview, NDA, CDS, FCAT जैसे exams के लिए prepare कर रहे हैं तो आप SSB Crack Exams के कोर्स को चेक करना न भूलें आप हमारी learning application को Google Play Store से भी download कर सकते हैं